करते हैं आपकी worksheet नंबर 26। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, सब्जेक्ट लिख लेंगे, क्लास, अपना नाम, अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। तो चलिए इस वाली वीडियो में मैं सिर्फ आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगी और आंसर भी बताऊंगी। अगर आप चाहते हैं आपको सिर्फ और सिर्फ आंसर्स मिले तो उसके लिए आप हमारी दूसरी वीडियो को देख सकते हैं। सारे आंसर्स आपको आसानी से और जल्दी से मिल जाएं सारी वीडियोज़, उसके लिए आप हमारी प्लेलिस्ट का इस्तेमाल करा करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ आपका पहला क्वेश्चन जो लिखा है, put the sentence in the correct order in the blanks below. यानी अब आपको ये जो खाली जगहें दी गई हैं इसके अंदर आपको यहाँ पे इनका नंबर लिखना है कि इनका क्या सही ऑर्डर होगा। तो चलिए हम लोग पहले इनको पढ़ते हैं फिर बताते हैं कि इसका सही ऑर्डर क्या हो सकता है। तो पहला देखिए यहाँ लिखा है, Penny felt him in when Jody purpose, uh, propose to bring the fawn home. यानी कि वो जो पैनी थी वो हैरान हो गई जब उन्होंने इसको कहा कि वो उसे लाना चाहते हैं। ठीक है, उसके जब उसका प्रपोजल रखा कि हम उसे वापस घर लाना चाहते हैं। Mill Wheels offer to give a ride to Jody to find the fawn. यानी कि मिल व्हील जो थे उन्होंने उसको चलने के लिए राइड यानी कि घोड़े की सवारी दी और कहा कि चलो हम लोग उसको ढूंढ के लाते हैं फॉन को। फॉन्स मदर वॉज किल्ड, यानी कि जो, अ, हिरन के बच्चे की माँ थी उसको मारा जा चुका था। उसके बाद लिखा जॉडी सेंड मिलविल बैक, यानी कि जॉडी ने मिलविल को वापस भेज दिया। नेक्स्ट लिखा है lady, uh, Jody's mother was stunned at the what Jody had said, यानी वो उसे सुन के दंग रह गई जो जॉडी ने उनसे कहा। तो इसका सही सीक्वेंस क्या होगा, तो हम लोग देख लेते हैं इसका सही सीक्वेंस क्या होगा कि सबसे पहले नंबर थ्री आएगा कि यानी जो फोन था उसकी मदर को मार दिया गया था, यानी हिरन को मार दिया गया था। नेक्स्ट उसके बाद नंबर वन आएगा जब उसने वहाँ चलने के लिए कहा कि हम, अ, उसको डो को वापस लेने जा रहे हैं। ठीक है, उसके बाद थ-, फिफ्थ पॉइंट आएगा जब उन्होंने उनकी मम्मा को ये बात पता चला तो वो हैरान हो गई। उसके बाद आपका नंबर सेकंड आएगा कि जो मिलविल था उसने उसको राइड यानी घोड़ा दिया कि चलो हम लोग घोड़े से चलते हैं और उसको ढूंढ के लाते हैं। देन फोर आएगा लास्ट में आपका कि वो, अ, जो जॉ-, अ, जॉडी था वो मिलविल को वापस भेज देता है और कहता है आप यहाँ से जाओ, मैं खुद ढूंढ के ले आऊँगा। तो इस तरह से आप इसको कर लेंगे। चलिए आगे पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ आपका पैसेज दिया गया है, read the following passage from the lesson. अब आपको लेसन का ये पैसेज दिया गया, इसे आपको पढ़ना है। Part second continued, he wait for the sound of the huge to end, यानी कि वो जो खड़खड़ाहट की साउंड आ रही थी, आवाज़ आई थी, उसको ख़त्म होने का उसने इंतज़ार करा। Then cut to the right, और फिर उसके बाद वो राइट की तरफ मुड़ गया। द स्क्रब वॉज स्टिल, यानी कि उसके ही चलने की आवाज़ें आ रही थी। Only his own cracking to the squint ground sounded across the silence, यानी बिल्कुल चारों तरफ सन्नाटा था और उसके जो चलने की आवाज़ें थी वही पूरे में गूंज रही थी। He wondered for an instant if he had mistaken his direction, उसे एकदम से ये ख्याल आया कि कहीं ऐसा तो नहीं कि वो रास्ता भूल गया है। Then a buzzard rose in the front of the him and flap into the air. उसने क्या देखा, उसके सामने एक बहुत बड़ा सा गिद्ध बैठा है और वो बाद में वहाँ से उड़ गया।
ठीक है, उसके बाद क्या लिखा he came into the clear under the oaks उसके बाद वो उसके अंदर चला गया जो कि रास्ता बिल्कुल साफ था। Birds sat in the circle around the carcass of the doe carcass का मतलब क्या होता है? डेड बॉडी है ना? तो जो वहाँ पे बर्ड्स थे, यानी वो जो गिद्ध थे, वो कहाँ बैठे थे? उस हिरन के इर्द गिर्द बैठे थे जिसको उन्होंने मारा था। They turn their head on their long scurvy neck and hissed at him यानी उसने क्या देखा कि वो उसके गले के पास बैठे हुए उस चीज़ को खा रहे हैं मतलब उसको खा रहे हैं, हिरन को खा रहे हैं। क्यों? इनका काम ही यही होता है मतलब मरे हुए जान जो भी जानवर है उनको खाना। He threw his boot at them and they flew into the adjacent tree अब उसने क्या देखा, एक बहुत बड़ा सा ट्री है, उसको देखा, उसके ऊपर इर्द गिर्द वो लोग बैठे थे। अब क्या लिखा the sand showed large cat print but the big cat killed fresh and they had left the doe to the carrion birds अब उसने क्या देखा, उसने एक बहुत बड़ी सी बिल्ली के पैर के निशान देखे। It's mean वो हो सकता है चीता हो, है ना? तो उसे ये ख्याल आया कहीं ऐसा तो नहीं कि उसने उसे मार दिया हो। ठीक, आगे क्या लिखते हैं देखिए the parade the grass at the place where he had seen the fawn यानी अब वो उस जगह पे जाना चाह रहा था जहाँ पे उसने उस बच्चे को देखा था, हिरन के बच्चे को। It did not seem possible that it was only yesterday यानी उसने पिछले दिनों वहीं देखा था, पता नहीं आज वो देख भी पाएगा कि नहीं। The fawn was not there वहाँ पे हिरन का बच्चा नहीं था। He circled the clearing वो वहाँ पे सर्कल बनाता उस चीज़ को देखता है ध्यानपूर्वक, है ना? There was no sound no sign यानी वहाँ पे ना कोई सर्कल है, ना कोई आवाज़ थी और ना ही किसी तरह का कोई निशान था। The birds cracked their wings impact uh, impatient to the return their business. He returned to the spot where the fawn had emerged and dropped all four, studying the sand, the small poof uh, print. The night rains washed always track except who walks cat best and birds. ठीक है, अब ये क्या कहते हैं? गर्ज यहाँ पे कहने का मतलब ऑल ओवर ये कि अभी तक उसको जो है हिरन का बच्चा नहीं मिला और हर तरफ से उसके निशान भी मिट चुके थे कि क्या भी हिरन का बच्चा भी होगा। चलिए अब इसका नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि क्या हुआ। फिलहाल इसके क्वेश्चन आंसर्स को पढ़ लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है fill in the blanks using the hint अब आपको हिंट के साथ फिल इन द ब्लैंक्स को पूरा करना है। पहला क्वेश्चन लिखा who was it that went away on the horse यानी वो कौन था जो घोड़े पे बैठकर वापस चला गया था? तो अभी हमने पढ़ा था मिस्टर व्हील मिस वो मिल व्हील थे जो वापस चले गए थे जॉडी को वहाँ छोड़कर, क्योंकि जॉडी नहीं कहा था Jody was trying to find Jody किसको ढूँढने की कोशिश कर रहा था? The fawn यानी उस हिरन के बच्चे को। Jody had come to the place where तो अब क्या क्या लिखेंगे? जहाँ पे उसने लास्ट टाइम हिरन के बच्चे को देखा था he had seen the fawn ठीक है? उसके बाद लिखा है Jody got rid of the birds by throwing his तो क्या आ जाएगा? His bot ठीक है? बॉट एट दैम नेक्स्ट आपका क्वेश्चन यहाँ लिखा है whose whose footprint did the sand show, यानी कि किसके फुटप्रिंट दिख रहे थे, तो आप लिखेंगे बिग कैट के, ठीक है। उसके बाद लिखा है what did the birds do on seeing Jody, तो क्या आ जाएगा, हिम्स्ड एट हिम, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपका लिखा है why did the birds clap their wing, तो यह आ जाएगा to return to their business. उसके बाद लास्ट आपका क्वेश्चन लिखा find a word from the above extract which mean, ठीक है। अब आपको बताना है इनके मतलब। तो नियर बाय का मतलब होता है पास में, a large bunch of trees यानी कि पेड़ों का गुच्छा। तो चलिए इन दोनों के आंसर देख लेते हैं। तो आप देखिए इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं, नियर बाय का कैसे लिखेंगे, क्लोज बाय, और लार्ज नंबर ऑफ बंच का क्या लिखेंगे, बहुत, ठीक है। तो आप लोग इसे कर लेंगे। चलिए तो आज की वीडियो को हम यहीं खत्म करते हैं। आज की worksheet में बस इतने। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज से लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.